ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे। भक्त जनों के संकट, दास जनों के संकट। ये फिल्म, इसका जो टाइटल है Hindutva, तो अगर Hindutva की आत्मा को आप समझना चाहते हैं तो इस फिल्म को देखिए। ये फिल्म बताती है कि Hindutva कितना महान है, कितना प्रेम बांटने वाला है। ये भारत माता का जो आंचल है ना, वो सबको अपने आंचल में समा लेती हैं। Hindutva में मैसेज है कि हम अपनी माँ की पूजा करते हैं, लेकिन दूसरे की माँ का आदर करते हैं। हम अपने धर्म की पूजा करते हैं, लेकिन दूसरे के धर्म का आदर करते हैं। हम अहिंसावादी हैं, लेकिन हिंसा का जवाब देना भी हमें आता है। भगवान राम ने ये मर्यादा बनाई थी कि हम कभी किसी पर आक्रमण नहीं करेंगे। हाँ, अगर कोई आक्रमण करता है तो उसको बता देंगे हम अपनी शक्ति। ये सब चीज़ें इस फिल्म में हैं। आप लोग इस फिल्म को देखिए और इस तरह के संदेश अपने जीवन में उतारिए। करण जी तो कमाल के डायरेक्टर, राइटर हैं, तो दुनिया जानती है इनको। और मुझे इन्होंने जो डायलॉग दिया है वो इतना स्ट्रॉन्ग डायलॉग है। और फिर इन्होंने मुझे ऐसी जगह पर एक्टिंग कराई जहाँ ऐसी ज़बरदस्त ठंड थी, लेकिन रीटेक रीटेक करके हम तो कांप रहे थे ठंड से, लेकिन उन्होंने करवा ही ली। अब आप लोग देखिएगा वो काम मैंने कैसे किया है। देखिए, ये लोग तो सीजन्ड आर्टिस्ट हैं, इनकी एक्टिंग के बारे में कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। सारा देश इनको नमन करता है, इन्होंने जो काम किया है उसकी सराहना करता है। दिलों में उतर गई हैं दीपिका जी, तो इनके लिए मैं क्या कह सकता हूँ। मैं भी उनका एक फ़ैन हूँ, एडमायरर हूँ, और उनका काम मुझे बहुत अच्छा लगता है। जी, ये मास्क टीवी चैनल पर रिलीज़ हो रही है, इसको आप ज़रूर देखें और इससे आप आनंद लें इसका और उसके बाद आप गर्व से कहेंगे कि मैं हिंदू हूँ। देखिए, अगर स्वर्ग की कल्पना की जाए तो वहाँ बैठकर मुझे यही लग रहा था कि यही स्वर्ग है, यही स्वर्ग है। सारे संत महात्मा बैठे हुए, सबका आशीर्वाद मिल रहा था। भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा हमारे मोदी जी ने इतने अच्छी तरह से, इतने अच्छे ढंग से की। उन्होंने तो ग्यारह दिन का व्रत किया, ग्यारह दिन का उपवास किया, ज़मीन पे सोए, जल भी नहीं लिया। ऐसा व्यक्ति जब प्राण प्रतिष्ठा करता है तो भगवान राम कितना खुश होंगे, आप ज़रा सोचिए। तो मैं अपने को बहुत भाग्यशाली समझता हूँ कि ऐसे दृश्य में मैं भी एक दृष्टा था, देख रहा था, ये सब आनंद ले रहा था। बस मोदी जी एक हमको यूँ समझिए कि वरदान प्राप्त हुए हैं, अवतार हैं, आके हमारे देश की जो जो भी कमियाँ हैं, जिन चीज़ों को जल्दी पूरा करना चाहिए, वो सब पूरा कर रहे हैं, ये मुझे विश्वास है।
और ये जो फिल्म है Hindutva, जो मास टीवी OTT प्लेटफॉर्म पर स्ट्रीम होने जा रही है, अ, मैं तो इतना ही कहूँगी, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि एक ऐसी फिल्म हम अ, युवा दर्शकों के लिए, क्योंकि OTT प्लेटफॉर्म सबसे ज़्यादा जो हमारा यूथ है वो देखता है और अ, उनको यूज़ करता है, उन ऐप्स को, उन OTT प्लेटफॉर्म्स पर आने वाले हर वेब सीरीज़ को देखता है, मूवी को देखता है, फिल्म को देखता है, शोज़ को देखता है। उसको ये मैसेज मिलना चाहिए कि हर राष्ट्र की मिट्टी का एक धर्म होता है और इस राष्ट्र की मिट्टी का जो धर्म है वो Hindutva है, वो राममय है और राष्ट्र की संस्कृति और Hindutva दोनों का किस तरह से समन्वय है, सामंजस्य है, वो अ, समझकर वो अपने इस धर्म को बतलाने में कभी भी संकोच नहीं करेंगे और अगर वो उस धर्म से सही तरह से जुड़ेंगे तो उनसे कभी भी कोई गलत काम नहीं हो पाएगा।
तो देखिए, ये मूवी एक डायरेक्टर्स कट है और ये अनसेंसर्ड वर्जन है Hindutva का जो थिएटर में देखी गई थी उसका। तो वो मूवी को जितना प्यार दिया गया था उससे ज़्यादा प्यार आप इस मूवी को दे पाएंगे।
मास्क टीवी के चैनल प्रोड्यूसर हैं हमारे बीच में, ये तो आप उनसे जानिए। हम लोग तो मास्क टीवी ORIGINALS के लिए जो प्रोड्यूस करते हैं, कोशिश करते हैं कुछ ऐसी फिल्म्स, कुछ ऐसे शोज़, कुछ ऐसी वेब सीरीज़ लेकर आएँ जिसमें कुछ अलग हो। देखिए, एक ही तरह की जो स्टफ़ जो लोग सोचते हैं कि बहुत बोल्ड स्टफ़ होगा या इसमें एक ख़ास तरह की भाषा बोली जाएगी, थोड़ा उससे अलग हटकर अगर हमें कहीं भी मौका, क्योंकि मैं बार-बार कहती हूँ कि ये माध्यम है और माध्यमों का अगर सही इस्तेमाल किया जाए तो एक अच्छा सुंदर संदेश भी आप पहुंचा सकते हैं और उनका जो मोटो है अनमास्क एंटरटेनमेंट, तो वो एंटरटेनमेंट की जो वो है ना क्षुधा, उसको भी तृप्त कर पाते हैं।
देखिए, Hindutva मतलब मैंने पहले तो एडिटिंग उसमें देखी थी इसको, लेकिन जब आज जब बड़े पर्दे पर देखा तो कुछ सीन ऐसे थे जो कि वास्तव में मुझे हिला रहे थे, कुछ आंखों में आंसू ला रहे थे, जहां कुछ लग रहा था कि मैं हिंदू हूँ, Hindutva मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। ये चीज़ मेरे दिमाग में आती है पूरी फिल्म को देखने के बाद। लेकिन जहाँ इसका अंत होता है तो ऐसा लगा कि कुछ भूख रह गई है, वो भूख मेरी मिटी नहीं है। तो मैं चाहूँगा कि बहुत जल्दी ही Hindutva का सेकंड पार्ट भी आए ताकि लोगों की जो भूख है वो पूरी हो। देखिए स्टार कास्ट तो देखिए जब कोई फिल्म बनती है तो फिल्म में जो स्टार कास्ट ली जाती है वो उस स्टोरी की लाइन को लेकर ली जाती है। इस फिल्म में जो स्टार कास्ट ली गई है, जैसे अनूप जी को लिया गया है,
आशीष शर्मा, अंकित राज, सोनारिका भदौरिया, Anup Jalota जी हैं, ऐसे ही we have Govind Namdev, ऐसे बहुत सारे बहुत नामी कलाकार हैं इस मूवी में और उनके रोल्स इतने ग्रिपिंग है that you feel like watching the movie again and again just on their roles and their reprisal of the roles and the movie. से संदेश यही है कि ऐसी ही मूवियाँ हम लाते रहेंगे जो मूवियों को चांस पहली बार नहीं मिला, एंड वी की हमें बस अपना मास टीवी ऐसा बनाना जहाँ पे सब एक्सेप्टेड है। हमारा मास टीवी बोल्ड और इन चीज़ों में बिलीव नहीं करता। We believe in नई स्टोरीज, जो स्टोरीज अब तक हम छुपाते आ रहे हैं और जो स्टोरीज हम अब तक, अ, पीछे रखते आ रहे हैं वो हम आगे ला रहे हैं। हमारी तैयारी बहुत है। We are excited to, uh, get everyone on board. Everyone, uh, needs to keep updated on all social media of Mass TV, and then जब वो आएगी तो सबको अब पता ही होगा, वो हिला ही देगी मूवी।
देखिए Hindutva एक नया कॉन्सेप्ट है। आ, लोगों ने बहुत कहा कि आप अलग अलग तरह की फिल्में लेकर आते हैं तो Hindutva लेकर आ रहे हैं तो इसकी पब्लिसिटी नहीं करें आप। कुछ लोगों ने मतलब अब क्या बताएं, आप कुछ विवाद भी क्रिएट किया है, कुछ करना भी चाहते हैं, कुछ मौका ढूंढ रहे हैं, ठीक है। उन सभी को मेरा कहना है कि एक बार पहले फिल्म देखें आप। फिल्म देखने के बाद विवाद तो जीवन भर चलते रहेंगे, ऐसा तो नहीं OTT चैनल पर आज पिक्चर रही कल हट जाएगी। पहले उसको फिल्म को देखें, फिर उसके बाद आप निर्णय लें कि ये विवाद वाला लायक फिल्म है कि नहीं है।
आई थिंक जो मूवी, जो ये मूवी मैसेज लेके आ रही है, it's a very positive message towards अपना Hinduism and anything, if it may be Muslim people और एनीथिंग। हमारा कोई वो नहीं है motive to put down any other religion. Our motive is to only bring a movie जो आ, आज हिंदुइज्म पे है, कल हम बिलाल लेके आएंगे। Bilal is on Islam and it's on Muslim people, it's on the story of how the birth right happened. But हाँ, that way we don't, uh, हमारे कोई एक उससे नहीं जुड़ा हुआ है। We try to bring everyone on board. Next we have a lot of movies. We have Code Blue coming in, we have Bilal coming in, जो एक एनिमेटेड मूवी है which is for all ages and everything. Code Blue का ट्रेलर तो हमने दिखाया ही था, it's on triple talaq and everything. Uh, उसमें बहुत अच्छे गाने हैं, उसमें बहुत सारे जुबिन नौटियाल के गाने हैं उसमें and everything. That way these are two we are planning on getting. उससे पहले हम नुक्कड़ लेके आए हैं, it's a very nice series जो, uh, एक नौ लोगों पे है स्टोरी, तो people should watch it that way. It's a very nice series that we recommend. या बट वो आते ही रहेंगे तो फिर कोई सस्पेंस ही नहीं रहेगा अगर मैं सारे ही बता दूँ तो। बहुत ही अच्छा मास टीवी बन चुका है इंडिया का fastest growing platform. We have completed so many people, we have got made our family so quickly in this 1 year. It has been a very good journey and we love everyone who watches us and we want कि पूरा इंडिया अब हमारे साथ देखे और पूरा देश देखे, अब पूरी दुनिया देखे अब हमारे साथ।
देखिए, हम अभी सबसे प्रथम सबसे पहले मास टीवी लेकर आए थे, उसके बाद सेकंड चैनल हम लेकर आए मास Cinema लेकर आए, उसके बाद मास साउथ लेकर आए, क्योंकि साउथ में बहुत बड़ी डिमांड थी। उन लोगों ने कहा कि साहब आप हिंदी दिखा रहे हैं, कुछ हमको दिखाइए, हम साउथ लेकर आए। उसके बाद थोड़े टाइम बाद हम लोग एक नया चैनल और लेकर आ रहे हैं जो आध्यात्म से रिलेटेड है, आनंद प्रज्ञा कर कर। वो भी एक अलग टाइप का चैनल होगा, होगा आध्यात्म का रिलेटेड, लेकिन उसमें प्रवचन वगैरह नहीं होकर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो कि यंग जनरेशन को अपनी ओर खींचेंगे और आध्यात्म के बारे में बताएंगे। तो ये तो जर्नी है के बाद एक लोग हम बढ़ते चले जाएंगे। और अभी फ़िलहाल हम लोग इंडिया में बहुत अच्छे ढंग से देखे जा रहे हैं, और इसके बाद जाकर हम लोग अभी चाइना में, हांगकांग में और आपके दुबई में इसका एक्सपेंशन कर रहे हैं। अभी टोटल मिलाकर 125 कंट्री में मास टीवी देखा जा रहा है। और ग्रोविंग का जो आप देखें, इसका ग्राफ देखें तो नियर अबाउट 50% मंथली ग्रोइंग है इसके इंडिया के अंदर। कोई सी भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर इसको नहीं देखा जा रहा हो। पहले सर्वप्रथम यह सारी बड़ी सिटीज़ में देखा जा रहा था, अब धीरे धीरे ये थोड़े छोटे छोटे गाँवों में भी पहुँचता चला जा रहा है और लोगों को इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है, क्योंकि एक ऐसा चैनल है जो कि आप घर में बैठकर टीवी में देख सकते हैं। ये ऐसा चैनल नहीं है कि आप मोबाइल पे ही देखें। तो कंप्यूटर तो हम किसी को नहीं मानते कि हर आदमी की जर्नी अपनी अलग होती है, हर आदमी की सोच अपनी अलग होती है, हर चैनल का अपना वे है, वे ऑफ वर्किंग है। हमारा वे ऑफ वर्किंग है कि no nonsense, no adult, no violence, ये हम कल्चर लेकर चल रहे हैं। और अंतिम कल्चर ये है कि हमको इंडिया की सभ्यता और संस्कृति को बचा कर रखना है।